हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे क्या यूपीपीसीएल में एई के पोस्ट पे फोर व्हीलर की सुविधा मिलती है। इस सवाल के जवाब के लिए हम लोग थोड़ा सा आ, पैसा संबंधित तथ्य देख लेते हैं। एक फोर व्हीलर को हायर करने में पर मंथ पच्चीस हज़ार का खर्चा आता है विथ जीएसटी। और इस फोर व्हीलर को चलाने के लिए डीजल की आवश्यकता होती है, जिसके लिए करीबन दस से पंद्रह हज़ार का खर्चा पर मंथ आता है। तो एक गाड़ी को यूपीपीसीएल को एक मंथ के लिए रखने के लिए लगभग चालीस हज़ार का खर्चा आता है, ठीक है। और जो एई होते हैं तो एई पोस्ट पे गाड़ी मिल भी सकती है और नहीं भी मिलती है। आ, सबसे पहले अगर जो एई ज्वाइन किए हैं उनके पास ऐसा काम है जिसमें फील्ड में काफ़ी ज़्यादा भागा दौड़ी है, फील्ड में बहुत बार जाना पड़ता है, लंबा क्षेत्र है, घूमना पड़ता है, तो इस कंडीशन में यदि अधिशासी अभियंता, एक्सियन या फिर सुपरिटेंडिंग इंजीनियर को ऐसा लगे कि इस काम के लिए गाड़ी की आवश्यकता है, तो वह चीफ इंजीनियर से रिक्वेस्ट करके गाड़ी प्रोवाइड कराते हैं एई को, ठीक है। अगर जो एई के सुपीरियर है उनको लगे कि पर मंथ चालीस हज़ार रुपये खर्च किया जा सकता है मेंटेनेंस के हेड से इस काम के लिए और ये जस्टिफाई है, तो वो रिकमेंड करते हैं चीफ चीफ इंजीनियर को और चीफ इंजीनियर फाइनेंशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल देते हैं गाड़ी के लिए, ठीक है। तो सभी एई को गाड़ी नहीं मिलता है, ये वर्क नेचर पर डिपेंड करता है। और यूपीपीसीएल में जिन एई को उपखंड का चार्ज मिल गया है, यानी कि सब सब डिवीज़न का चार्ज मिल गया है, तब उन उन्हें नॉर्मली गाड़ी मिल जाता है, चाहे वो ट्रांसमिशन हो चाहे वो डिस्ट्रीब्यूशन हो, दोनों विंग में अगर एई को उपखंड का चार्ज मिला हुआ है तो उनको नॉर्मली गाड़ी मिल जाता है, है ना। और एक आपको इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ कि ये जो गाड़ी है विभागीय काम के लिए डिपार्टमेंट यूपीपीसीएल देता है, ठीक है। फिर भी डिपार्टमेंट जो है, अगर मान लीजिए कि आप एई हैं और आपको गाड़ी मिला हुआ है, तो आपकी सैलरी से चार सौ रुपया पर मंथ UPPCL डिडक्ट कर लेगा। इस डिडक्शन को कहते हैं VEHICLE चार्ज। ये बहुत पुराना नियम है कि अगर आपको गाड़ी मिली है तो चार सौ रुपया लगभग आपके सैलरी से, एई की सैलरी से डिडक्ट यूपीपीसीएल कर लेता है। मैंने इस तथ्य के बारे में कुछ लोगों से बात किया कि ये क्यों डिडक्शन होता है, तो उनका कहना है कि ये काफ़ी पुराना नियम है और विभाग ये मान के चलती है कि आप उस फोर व्हीलर का अपने पर्सनल कामों में उपयोग कर रहे हैं, है ना, इसलिए वो चार सौ रुपया आपके ग्रॉस से डिडक्ट होता है, ठीक है। इस डिडक्शन को बोलते हैं हम लोग VEHICLE चार्ज।
होप है कि आप लोग समझ गए होंगे कि सभी एई को UPPCL में गाड़ी प्रोवाइड नहीं होता है, ये वर्क नेचर पर डिपेंड करता है। अगर आपका वर्क ज़्यादा फील्ड में है तो आपको गाड़ी मिलेगा, फोर व्हीलर गाड़ी फोर व्हीलर मिलेगा विथ ड्राइवर चौबीस घंटे के लिए। कभी भी इमरजेंसी पड़े तो आपको गाड़ी अवेलेबल रहेगी आपके लिए और ड्राइवर भी अवेलेबल रहेगा। हम्म, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और आपको किसी भी टॉपिक पे कोई वीडियो अगर चाहते हैं तो कमेंट में लिखिए, मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा। Thank you.